लोकसभा चुनाव की घोषणा के साथ ही प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद व मौलाना मजहरुल हक की धरती सीवान में सियासत रंग तेज होने लगा है। लोकसभा के लिए 16 बार हुए चुनाव में 8 बार मुस्लिम चेहरे पर मतदाताओं ने विश्वास जताया। दो उम्मीदवारों ने जीत का चौका मारा है। ऐसे में मौके आए हैं जब मतदाताओं ने दलों से नाराजगी जताते हुए निर्दलीय को सांसद बना दिया। आधी आबादी को भी यहाँ के मतदाताओं ने संसद भेजा है। यहाँ से छह बार कांग्रेस ने जीत दर्ज की है। पहले चुनाव से लेकर लगातार चार बार कांग्रेस की ही जीत मिली है। उन्नीस के पहले लोकसभा चुनाव में झुल्लन जी ने बाजी मारी। उन्नीस सौ बासठ से लेकर उन्नीस सौ इकहत्तर तक लगातार तीन चुनाव में कांग्रेस में मोहम्मद यूसुफ विजयी होकर के हैट्रिक लगाए। पहली बार जनता पार्टी से मृत्युंजय प्रसाद सदन में पहुंचे। हालांकि फिर वर्ष 1980 में मध्यावधि चुनाव के बाजी पलट गई और कांग्रेस के मोहम्मद यूसुफ विजेता बने। उन्नीस सौ चौरासी में चुनाव में इंदिरा गांधी के शहादत की लहर से कांग्रेस की जीत को बरकरार रखते हुए अब्दुल गफूर विजयी हुए। उसके बाद एक बार फिर वर्ष उन्नीस सौ नवासी में लोकसभा चुनाव में कांग्रेस के विरोध विपक्ष दलों में सबसे बड़ा गठबंधन के घटक दल भाजपा के जनार्दन तिवारी ने ये जीत दिलाई। हालांकि इनका पांच वर्षों का कार्यकाल पूरा नहीं हुआ और उन्नीस सौ इक्यानवे में एक बार फिर लोकसभा के चुनाव हुए।
उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर 2004 के पांच चुनावों में जनता दल व राष्ट्रीय जनता दल के हिस्से में ही जीत की बाजी रही। उन्नीस सौ इक्यानवे में जनता दल में वृषण पटेल और वर्ष उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ अंठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे व 2004 के चार लोकसभा चुनाव में लगातार जीत कर मोहम्मद शहाबुद्दीन ने चौका लगाया। इसके बाद एक आपराधिक मामले में कोर्ट में सजा हो जाने पर वे चुनाव लड़ने में अयोग्य करार किए गए। ऐसे में कोई चुनाव न हारने और रिकॉर्ड मोहम्मद शहाबुद्दीन के नाम रहा। इसके बाद वर्ष 2009 का चुनाव ओम प्रकाश यादव ने निर्दलीय जीत का रिकॉर्ड बनाया। 2014 के चुनाव में भाजपा से ओम प्रकाश यादव ने फिर जीत हासिल की। 2019 के लोकसभा चुनाव में एनडीए के ही घटक दल जदयू की कविता सिंह को जीत मिली। एक बार फिर एनडीए ने यहां से जदयू की विजय लक्ष्मी देवी को उम्मीदवार बनाया है। ऐसे में इस बार फिर सीवान के मतदाता क्या नतीजे देते हैं, ये आने वाला समय बताएगा।